वेलकम गाइस, आप सबका स्वागत है दिस न्यू वीडियो में। अब इस वीडियो में हम सीखने वाले कि कैसे हम इस काइंड ऑफ इमेज हम बनाए, ऐसी इमेज कैसे बना सकते हैं वो हम सीखने वाले हैं। So without any further do let's get start. First of all हमें यहाँ पे इमेज है, अब ये इमेज हमें पीएनजी लेनी है, ओके, नॉट जेपीजी। आपको अगर किसी को नहीं पता क्या जेपीजी और पीएनजी है तो आप ऊपर आई बटन पे जो वीडियो आ रहा है वो देख सकते हैं। अब तो सबसे पहले हमको ये पीएनजी इमेज लेनी है। अब नॉर्मली लोग क्या करते हैं कि उसको ऐसे ये ए फोर साइज का पेज है उस पर रख देते हैं, फिर उसकी कंट्रोल जे करके कॉपी करके ऐसे रोटेट करके ऐसे ऐसे करके रख देते हैं। तो this is not a right way to do guys. तो मैं एक सिंपल और बढ़िया तरीका दिखाने वाला हूँ। तो वो कैसे करना है, तो सबसे पहले हमारी ये इमेज है उसको सिलेक्ट करने का, ओके, देख लीजिए यहाँ पे एक ही लेयर है। अब एडिट में जाने का, एडिट में जाके यहाँ से लेने का है डिफाइन पैटर्न। ध्यान रखिएगा क्या लेना है, डिफाइन पैटर्न। अब यहाँ पे आप इस पैटर्न को कोई भी नाम दे सकते हैं, आपको जो मन चाहे वो। जैसे कि मैं यहाँ पे ले दे देता हूँ कार्टून, ओके, और मैंने ओके कर दिया। अब मैं क्या करूँगा, हमारे पेज पे आऊँगा। अब यहाँ मैं एडिट में जाऊंगा और यहाँ पे जाऊंगा फिल में, ओके। पूरा खेल अब ये फिल का है। अब यहाँ से करने का क्या है, तो यहाँ से हमको पैटर्न को सिलेक्ट करना है। तो पैटर्न को जैसे अब देखिए समझ लीजिए कि ऐसे हो तो उसको हम पैटर्न में सिलेक्ट करेंगे तो ये पैटर्न के ऑप्शन आ जाएंगे। इसमें से हमको लेना है हमारा वाला पैटर्न जो हमने क्रिएट किया था। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारा कार्टून वाला पैटर्न आ गया, तो उसको सिलेक्ट कीजिए। अब यहाँ से हमको लेना है रैंडम, ओके, ध्यान रखिए रैंडम मतलब कि रैंडमली कोई, रैंडम मतलब कि कोई भी साइज में कोई भी रोटेशन में आ जाएगी हमारी इमेज। बस इतना सिलेक्ट करके ओके कीजिए। जैसे ही ओके करेंगे यहाँ पे हमारा प्रीव्यू आ जाएगा। अब यहाँ पे हमको डेंसिटी मतलब कि कितना दोनों के बीच में गैप होना चाहिए वो डेंसिटी है, ओके। मैं यहाँ पे नॉर्मल 8.6 मिनिमम स्केल साइज मतलब कि मिनिमम इसमें जो इतना सारा है उसमें से छोटे में छोटे से छोटा कितनी साइज का होना चाहिए और नीचे बड़े से बड़ा कितनी साइज का होना चाहिए, बस इतना। और रोटेट करना है तो क्लिक कीजिए, नहीं करना है तो मत की क्लिक कीजिए, okay. This is all depends on you like this. देखिए मैंने रोटेट का ऑप्शन निकाल दिया तो सभी स्ट्रेट आए, और रोटेट पे क्लिक किया तो रोटेट भी कुछ है, कुछ ऐसे रोटेट है, मतलब कि रैंडम है। बस इतना सिलेक्ट करके ओके कीजिए। तो ये देखिए ये सिंपल वे में आपका ये पूरा वर्क हो गया, ओके, समझ में आया।
अब मैं आपको ओके वापस एक बार समझा देता हूँ। अब समझ लीजिए मैं दूसरी इमेज लेता हूँ ओके। आप एक से ज़्यादा पीएनजी का यूज़ करके भी आप बना सकते हैं ओके। तो सिंपली आपको करने का कुछ नहीं, स्टेप वन एडिट में जाइए, एडिट में जैसे डिफाइन पैटर्न लीजिए, ध्यान रखिएगा हमारी इमेज पीएनजी होनी चाहिए। फिर आप कुछ भी नाम दे दे, जैसे कि मैं इसको दे देता हूँ लोफी गैंग एंड ओके। अब नया नया पेज लीजिए, कंट्रोल एन, अब A four size and create okay. अब करना कुछ नहीं, बहुत ही सिंपल। स्टेप टू, एडिट में जाइए, फिल में जाइए, यहाँ से पैटर्न को सिलेक्ट कीजिए और यहाँ से आपने जो पैटर्न बनाई थी उसको सिलेक्ट कीजिए, आ गई। यहाँ से रैंडम को सिलेक्ट कीजिए, ओके कीजिए। तो ये रैंडमली हमारी सारी पैटर्न आ गई। ओके, स्केल आप यहाँ पे देख सकते हैं कौन सी कौन सी स्केल रखनी है, आपके हिसाब से चेंज करना है तो आप चेंज भी कर सकते हैं और लास्ट में ओके एंड दैट्स इट, हो गया। अगर आपको और चाहिए तो आप और ले सकते हैं। फिर से एडिट में, फिल में वही प्रोसेस, ओके कीजिए, रैंडमली एंड ओके। तो हर बार हमें अलग-अलग रेंडर की इमेज ये हमको प्रोवाइड करके देगा। ओके, तो ऐसे ही हम जितनी इमेज बनाना चाहे, जैसी पैटर्न वाली बनाना चाहे आप बना सकते हैं। ओके, तो ये मैंने कुछ सैंपल मैंने डिस्क्रिप्शन में डाले हैं, तो आप वो देख लीजिए और आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा। अगर कोई समझ, कुछ समझ में ना आए तो आप कमेंट भी कर सकते हैं, मैं आपको पूरा का पूरा एक्सप्लेनेशन करने की पूरी कोशिश करूँगा। Thank you guys for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।